Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे worksheet number 27 for class seventh, विषय हिंदी है और ये worksheet आपके लिए थर्ड नवंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है स्टूडेंट्स उसमें हम सर्वनाम जो हमारा टॉपिक था उसको कंटिन्यू करते हुए आगे पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो, देखिए यहाँ पर दिया गया है, प्यारे बच्चों पिछले कार्यपत्रक में हमने सर्वनाम के प्रथम भेद पुरुषवाचक सर्वनाम के बारे में जाना था। आज हम सर्वनाम के बाकी भेद सीखेंगे। तो इसमें सेकंड है निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चयवाचक सर्वनाम कौन से सर्वनाम हैं? वे सर्वनाम शब्द जो किसी निश्चित वस्तु या व्यक्ति की ओर संकेत करते हैं उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे वह देखो मेरी पेंसिल, यहाँ पर पेंसिल एक जो है निश्चित वस्तु है उसकी तरफ इशारा करके कहा जा रहा है, तो वह जो है यहाँ पे क्या हो जाएगा, निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। अरे यह तो अपना सुरेश है, तो यहाँ पर भी क्या है, निश्चित है कि वो सुरेश है, तो यहाँ पे क्या होगा, यह जो है वो निश्चयवाचक सर्वनाम है। नेक्स्ट दिया गया है अनिश्चयवाचक या अनिश्चितवाचक सर्वनाम। तो अनिश्चयवाचक या अनिश्चितवाचक सर्वनाम क्या होगा, वे सर्वनाम शब्द जो किसी व्यक्ति या वस्तु की ओर संकेत करते हैं किंतु उनके बारे में स्पष्ट रूप से पता नहीं होता, उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, यानी जो किसी व्यक्ति वस्तु की ओर संकेत तो कर रहे हैं लेकिन उनके बारे में स्पष्ट रूप से नहीं पता होता, निश्चित नहीं होता कि वो किसके बारे में कहा जा रहा है, उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे दाल में कुछ गिर पड़ा है, अब कुछ जो है ये पता नहीं है गिरा क्या है, लेकिन कुछ जरूर गिरा है, तो ये कुछ क्या है, ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, ये निश्चित नहीं कर रहा है कि क्या गिरा है। दरवाजे के पीछे कोई छुपा हुआ है, अब यहाँ पे कोई जो है यानी कोई तो है जो छुपा हुआ है लेकिन निश्चित नहीं है कि कौन है, इसलिए ये कौन सा सर्वनाम हो जाएगा, ये जो है अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट दिया गया है प्रश्नवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों में किसी प्राणी, वस्तु या घटना के प्रति प्रश्न का संकेत होता है उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कौन आया है, क्या मनीष पास हो गया, तो जो कौन है, क्या है, ये क्या है, ये प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। नेक्स्ट है नंबर फिफ्थ है संबंधवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम किसी दूसरी संज्ञा या सर्वनाम से संबंध दिखाने के लिए प्रयुक्त हों उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जो मेहनत करेगा वह सफल होगा। अब यहाँ पर जो वह, ये क्या है, ये एक दूसरे से जो है संबंध दिखा रहे हैं। जिसकी लाठी उसकी भैंस, तो यहाँ से भी क्या है, इनके बीच में संबंध प्रदर्शित हो रहा है, तो ये कैसा सर्वनाम हो जाएगा, ये संबंधवाचक सर्वनाम हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए संबंधवाचक। संबंध का मतलब होता है एक दूसरे से
जो है जुड़ाव, तो यानी एक दूसरे से किसी तरह का कोई संबंध जिसमें दिखाई दे। जो सर्वनाम किसी दूसरी संज्ञा या सर्वनाम से संबंध दिखाने के लिए प्रयुक्त होते हैं उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जो मेहनत करेगा वह सफल होगा। तो अब यहाँ पे क्या है, देखिए जो और वह, इन दोनों का आपस में संबंध है कि जो मेहनत करेगा वही आदमी सफल होगा। सेकंड देखिए, जिसकी लाठी उसकी भैंस, यानी जिसकी लाठी होगी उसी की भैंस होगी, दोनों के बीच में संबंध है। तो ये कौन सा सर्वनाम हो जाएगा? ये संबंधवाचक सर्वनाम हो जाएगा। यहाँ पर सर्वनाम के भेद कितने हैं बेटा? छह भेद हैं। पुरुषवाचक हमने पहली worksheet में पढ़ा, अनिश्चय, उसके बाद निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक और लास्ट हम पढ़ेंगे निजवाचक सर्वनाम। अब देखिए निज का मतलब क्या होता है? निज का मतलब जिस सर्वनाम से अपनेपन का बोध होता है, ठीक है, उसको हम निज, निज का मतलब ही अपना होता है, तो जिसमें अपनेपन का बोध हो उसे हम निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं अपने आप चला जाऊंगा, ठीक है, तो अपने आप इसमें क्या है? निजवाचक सर्वनाम है। तो अपने, वह अपने आप खा लेगा, तो अपने आप यहाँ पर निज है, यानी अपने आप, अपनेपन का बोध हो रहा है, वह अपने आप खा लेगा, तो वो क्या होगा? निजवाचक सर्वनाम। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर रेखांकित शब्द हैं उनके जो है हमें भेद लिखने हैं। तो रेखांकित सर्वनामों के हमें यहाँ पर भेद लिखने हैं, जो भी आपको यहाँ पर रेड रेड दिखाई दे रहे हैं उनके भेद हमें यहाँ पर लिखने हैं, ठीक है। तो आइए बेटा इसको हम कर लेते हैं। सो बच्चों आप यहाँ से करेंगे। देखिए सबसे पहला सर्वनाम क्या दिया गया है, हमने तो उसे खुश होते कभी नहीं देखा। तो हमने, हमने कौन सा सर्वनाम है? हमने जो है ये पुरुषवाचक सर्वनाम होगा। और उसे, उसे यानी किसी को पॉइंट आउट करके बोला जा रहा है तो क्या होगा? निश्चयवाचक सर्वनाम होगा। तो पहले जो है पहले वाला लिखेंगे और बाद वाला जो है उसके बाद वाला होगा। उसके बाद देखिए कुछ लोग गधे को शायद बेवकूफों में सर्वश्रेष्ठ कहेंगे। तो कुछ यानी इसमें कोई फिक्स नहीं है किसके बारे में बात की जा रही है, कुछ लोग हैं तो क्या होगा? अनिश्चयवाचक सर्वनाम होगा। नेक्स्ट देखिए, यूं चले जाना उन्हें अच्छा नहीं लगा। तो यूं चले जाना उन्हें अच्छा नहीं लगा, तो उन्हें, उन्हें के लिए किस जो है उन्हें कौन सा सर्वनाम होगा? निश्चयवाचक सर्वनाम होगा। तुमने, नेक्स्ट देखिए नंबर फोर्थ, तुमने जो कुछ खिलाया सिर झुकाकर खा लिया। तो तुमने कौन सा सर्वनाम है? तुमने जो है वो पुरुषवाचक सर्वनाम है। आपको पता है पुरुषवाचक सर्वनाम यानी जो बोलने वाला है, सुनने वाला है, और जो हम किसी थर्ड पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं तो वो जो है किसमें आता है? पुरुषवाचक सर्वनाम में आता है। तो तुमने जो है क्या कौन सा सर्वनाम है? पुरुषवाचक सर्वनाम है। और कुछ, कुछ के बारे में हमें नहीं पता यानी वो निश्चित नहीं है, तो वो कौन सा हो गया? अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो गया। नेक्स्ट देखिए,
वह बहुत धीमे बोलता है, तो वह बहुत धीमे बोलता है, तो वह कौन सा सर्वनाम हो गया? वह पुरुषवाचक सर्वनाम हो गया। पुराना सामान, सिक्स्थ है, पुराना सामान मेरे काम आ जाता है, तो मेरे यानी इसमें निजता का भाव है, मेरे यानी कौन सा सर्वनाम हो जाएगा? निजवाचक सर्वनाम हो जाएगा। उसके बाद देखिए, जिनमें कभी, सेवंथ है ये, जिनमें कभी हमारी पलटन रहा करती थी, तो हमारी, हमारी भी निज, निज के लिए यूज किया गया है, अपने लिए, तो ये भी कौन सा सर्वनाम होगा? निजवाचक होगा। आप खुद जाकर ले सक, ला सकते हो, तो आप खुद जाकर, खुद का यहाँ पर किया गया है, आप खुद जाकर ला सकते हो, तो कौन सा हो जाएगा? निजवाचक सर्वनाम हो जाएगा। नाइन्थ है, उस वक्त किसी ने हमें ठहरने की जगह नहीं दी थी, तो उस वक्त हमें किसी ने ठहरने की जगह नहीं दी थी, तो देखिए उस वक्त, उसका मतलब क्या है, पॉइंट आउट किया जा रहा है, तो कौन सा होगा? निश्चयवाचक सर्वनाम होगा। और किसी, किसी का नहीं पता हमें कौन है, तो अनिश्चयवाचक, और हमें यानी पुरुषवाचक सर्वनाम हो जाएगा। टेंथ है, यही सबसे अच्छी जगह है, तो यही यानी जगह बताया जा रहा है कि जो यही जगह सबसे अच्छी है, निश्चित किया जा रहा है, तो निश्चयवाचक सर्वनाम। इलेवेंथ है, दरवाजे पर कौन खड़ा है, तो कौन तो प्रश्न हो गया, हमें नहीं पता कौन खड़ा है, तो क्या होगा? प्रश्नवाचक सर्वनाम होगा। चाय में कुछ गिर गया है, तो कुछ तो हमें नहीं पता चाय में क्या गिरा है, तो क्या सर्वनाम होगा? अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, मैं अपने आप चला जाऊंगा, तो अपने आप में भी निजता का भाव है, तो ये कौन सा सर्वनाम होगा? ये भी निजवाचक सर्वनाम होगा। नेक्स्ट है, इधर आइए, तो इधर आइए यानी ये नहीं बताया गया, बस ये बोला है इधर आइए, ठीक है, पर्टिकुलर जगह जो है वो निश्चित नहीं है, तो कौन सा सर्वनाम होगा? अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो है आपको इस तरह से अपनी कॉपी में सारे लिखने हैं। सो आई होप बेटा आपको ये सारे क्लियर हो गए हैं। कोई भी डाउट है अगर किसी भी तरह के सर्वनाम में तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कर लीजिए, और बेटा जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि सारी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगी। जब आप सब्सक्राइब के बटन पर प्रेस करोगे तो साइड में जो बेल आइकन का बटन आता है उसको प्रेस करेंगे और ऑल पे क्लिक करेंगे, तभी आपको सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। सो आई होप आपको ये बिल्कुल क्लियर है। कोई भी डाउट है तो आप पूछ लीजिएगा। And thanks for watching, have a nice day.